The first thing we concentrate is on the script. And it's not that it, it send you any message or anything, because I firmly believe that if I have to uh, send a message, I will text it. I will not bore the audience by you know, come and watch this film because it has a, a fantastic message.
अरे भैया ये क्या कह दिया भाईजान, ये क्या कह दिया तुमने। दोस्तों मुझे लग ही रहा था कि कुछ इस तरीके की प्लानिंग चल रही है भाईजान की। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका, स्वागत है आपका दोस्तों salmankhan के एक और ज़बरदस्त एपिसोड में। बेसिकली गाइस देखो, बात ऐसी है कि जब से गाइस वो धूम फोर की खबरें, एक रूमर्स दोस्तों निकला है, हल्की सी चिंगारी सी निकली थी, तब से गाइस इंटरनेट में कह सकते हैं कि ये गाइस टॉपिक जो है वो वायरल हो गया। और कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ पे मुझे लगता है कि सभी लोग चाहते हैं कि धूम फोर में salmankhan आए, अपनी अदाएं दिखाएं। और कहीं ना कहीं दोस्तों मुझे लगता है कि आ, मूवी, उस मूवी को salmankhan की ज़रूरत है। कुछ ऐसे गाइज करेक्टर होते हैं जो उसके लिए बने जाते हैं। जैसे कि गाइज अगर आप लोग तेरे नाम की बात करते हो तो तेरे नाम में अगर और कोई एक्टर होता तो गाइज उतना सूट नहीं करता, इवन नहीं करता भाई सूट, वो बना ही गाइज salmankhan के लिए था। इवन वांटेड की अगर आप लोग बात करो तो गाइज यहाँ पे कह सकते हैं कि धूम में हमने ऋतिक को देखा, जॉन को देखा, आमिर को देखा, लेकिन गाइज अगर आप लोग salmankhan की कल्पना करो तो भाई मतलब गाइज कह सकते हैं कि यार रोंगटे खड़े होते हैं पहले से ही। तो गाइज ये तो एक अलग टॉपिक है, इसके ऊपर हम लोग ऑलरेडी रिएक्ट कर चुके हैं, इसके ऊपर कई लोग बड़े बड़े यूट्यूबर्स भी दोस्तों वीडियो बना चुके हैं। देखते हैं कि आदित्य चोपड़ा दोस्तों इस पर क्या फैसला लेते हैं। लेकिन मैं फेवर में हूँ दोस्तों, salmankhan को कास्ट में लेना चाहिए। हालांकि यहाँ पे लड़ाई भी होने लग गई है भाई, मैं आपको बताऊँ गाइस, शाहरुख खान के फैंस और salmankhan के फैंस फ्रंट फुट पे हैं, या गाइस फ्रंट फुट में है और बोल रहे हैं कि हमारे स्टार होने चाहिए इस मूवी में, हमारे स्टार। अब ऐसा ना हो कि बीच में से कोई और स्टार इस मूवी को लेके निकल ले, लाइक रणबीर कपूर या रणवीर सिंह। देखते हैं कि गाइस क्या होता है। हाँ, यहाँ पे वायरफ रणवीर सिंह के ऊपर तो पैसा नहीं लगाएगा भाई इतना, रणबीर कपूर ने प्रूफ करके दिखाया है एनिमल के तहत। लेकिन यहाँ पे हम लोग बात करेंगे कि भाई salmankhan आखिर क्या सोच रहे हैं, भाई salmankhan ने ये क्या बोल दिया। अभी गाइज salmankhan सीसीएल में बिजी हैं, मतलब वो जो क्रिकेट प्रीमियर लीग जो चल रहा है, इवन गाइज लापता लेडीज़ की स्क्रीनिंग में भी गाइज salmankhan देखने को मिले। गाइज यहाँ पे आप लोग कह सकते हो कि salmankhan ने एक इंटरव्यू में, अब वो इंटरव्यू कहाँ का था मुझे पता नहीं, लेकिन गाइज वो वायरल हो रहा है और salmankhan से उनकी नेक्स्ट मूवीज़ के अपडेट्स पूछे जा रहे हैं, कौन सी मूवी कर रहे हो आप। क्योंकि गाइज देखो यहाँ पे हमें पता है कि कौन कौन सी मूवी आ रही है उनकी, लाइक ए आर मुरुगदास के साथ साजिद नदियादवाला ग्रैंडसन की मूवी, जो कि एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट होगा जिसमें 400 करोड़ लगाने की फ्राक में गाइस साजिद नदियादवाला। और वो जो आ, करण जौहर के साथ The Bull Movie है वो भी गाइस कह सकते हैं कि अनऑफिशियल कंफर्म है, जिसको गाइस कह सकते हैं कि खुद करण जौहर ने कई बार दोस्तों कंफर्म किया है। salmankhan के बर्थडे पे भी दोस्तों उन्होंने कहा है कि 25 साल बाद हम एक बार फिर से मिल रहे हैं, लेकिन इसका कोई ऑफिशियली अनाउंसमेंट नहीं किया गया, मतलब कोई पोस्टर वगैरह लाके। तो ये दो मूवी तो गाइज हैं ही, लेकिन गाइज The Bull Movie का थोड़ा सा अभी इशू चल रहा है और ए आर मुरुगदॉस की मूवी की कब से गाइज शुरुआत होगी पता नहीं। लेकिन गाइज यहाँ पे शायद मुझे लग रहा है कि स्ट्रिक्टली गाइज यहाँ पे आ, जो प्रोडक्शन हाउस है उन्होंने मना किया है salmankhan को कि अभी मत बताना कि आपकी कौन सी मूवी आ रही है, क्योंकि गाइज इससे इससे ना हाइप बिल्ड बिल्ड होता है, हाइप का बिल्डअप बनता है। लेकिन गाइज भाईजान तो भाईजान ही है, वो गाइस देखो किसी की मानने वाले हैं नहीं, तभी तो भाईजान है। तो गाइस देखो salmankhan के उस इंटरव्यू में मे भी शायद अगर मुझे क्लिप मिले तो मैं आपको दिखा भी दूंगा। salmankhan कह रहे हैं कि मैं अब एक ऐसी मूवी लेके आऊँगा मतलब जिसको देखने के बाद लोगों का पैसा वसूल हो, लोग बोले कि हाँ भाई कुछ हमने देखा है। क्योंकि गाइस देखो बहुत हो गया आ, किसी का भाई किसी की जान की टाइप की मूवी, राधे, बहुत हो गया गाइस। हालांकि टाइगर 3 को मैं उस फहरिस्त में नहीं रखूँगा क्योंकि वो एक अच्छा प्रेजेंटेशन था, एक अच्छी मूवी थी वो। तो गाइस यहाँ पे कह सकते हैं कि salmankhan समझ चुके हैं कि उनको क्रिंज टाइप के कंटेंट नहीं करना और वो सोच विचार के दोस्तों अपनी नेक्स्ट मूवी का अनाउंसमेंट करेंगे और वो ऑफिशियल होगा। या गाइस ज़बरदस्त तरीके का अनाउंसमेंट होने वाला है। जिस तरीके से गाइस होता है ना कि मूवीज़ का अनाउंसमेंट का वीडियो आता है, जैसे कि पठान जवान का आया था, डंकी का आया था, तो ऐसा आजकल ये गाइस कह सकते हैं कि फै-, ये फैशन चल, चल चुका है कि ऐसा करके एक वीडियो आता है। तो मे बी शायद गाइस यहाँ पे salmankhan एक ज़बरदस्त तरीके की मूवी अब टाइगर 3 के बाद दोस्तों लाएंगे, और वो कौन सी मूवी होगी, ए आर मुरुगदॉस वाली या फिर यहाँ पे भाई The Bull, या फिर बीच में से कहीं धूम फोर, आपको क्या लगता है भाई साहब? लेकिन गाइस salmankhan ने कह सकते हैं कि हमारे दिल की बात कह दी, और कहीं ना कहीं दोस्तों उनको ऐसी मूवी करनी चाहिए जो कि गाइस यहाँ पे लोगों का पैसे को वसूल करे, क्योंकि अब फैंस से काम नहीं चलेगा। पहले का ज़माना ऐसा था कि यार फैंस दोस्तों मतलब पहले एक हफ्ते तक लगातार मूवी देख के मूवी को ब्लॉकबस्टर कर देते थे, लेकिन गाइस अब लोग काम धंधे में व्यस्त हो चुके हैं। कुछ फैंस फर्स्ट डे दोस्तों भीड़ लगा सकते हैं, लेकिन सेकंड डे से आपके जो कंटेंट है, आपकी जो स्टोरी है, वही आपको आगे बढ़ाएगी और वही आपकी मूवी को ब्लॉकबस्टर करेगी। तो गाइस यहाँ पे सभी को मूवी अच्छी लगे वैसा कंटेंट salmankhan करने वाले हैं, उनके बातों से तो यही लग रहा है। लेकिन गाइस यहाँ पे वो कौन सी मूवी होगी वो देखने वाली बात होगी। हालांकि आप लोग कह सकते हो कि आ, यहाँ पे जो guys A R Murugadoss movie, A R Murugadoss और साजिद नदियाडवाला ग्रैंडसन वाली जो मूवी है वो शायद ईद 2025 में ही आए, मुझे तो गाइज ऐसा लग रहा है। आपका क्या कहना है बताओ। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।